उसे इस बात का अफसोस था कि उसने 50 महिलाओं की आखों में उसके लिए खौफ नहीं देख पाया उसे इस बात का अफसोस था कि वो 49 महिलाओं को ही मौत के घाट उतार सका ये हैवान है कनाडा का रॉबर्ट पिटकॉन जो महिलाओं को मार कर एक रिकॉर्ड बनाना चाहता था कनाडा की जेल में उम्रकैत की सजा काट रहे रॉबर्ट में अपने गुनाहों को कबूल करते हुए अपनी हैवानियत की कहानी बताई थी आपको बता दी कि रॉबर्ट का शिकार होने वाली सबी महिलाएं पेशर से वैशा थे ये हैवान सीरियल किलर रेड लाइट एरिया में बता और ग्रहक वैशाओं से मिलता था कहते हैं कि रॉबर्ट पहले वैशाओं के साथ शारेरिक संबंद बनाता और उसके बात खास ड्रक्स बताकर महिलाओं की शरील में बेरहमी से जहरिले इंजेक्शन इंजेक्ट करता और उन्हें मौत के घाट उतार देता ये करीब साथ साल तक मौत का खेल खेलने वाले इस हैवान की हैवानियत का किसी को पता नहीं लगा क्योंकि ये मैलाओं को मार कर उनकी लाश को अपने पिक फॉर्म में दफना दिता था मगर लगातार गायब हो रही वैश्याओं की जाच के दोरान पुलिस को कुछ सुराग मिले और कई सालों की मेहनत से फुलिस ने आखर इस हैवान को साल 2002 में गिरफतार कर लिया अपनी हवस और सनक के चलते इस हैवान ने बेगुनाहों के साथ मौत का ये खेल इसलिए खेला क्योंकि ये बस अपनी हैवानियत का रिकॉर्ड बनाना चाहता था आपको बता दे कि सीरियल किलर रॉबर्ट पिटकॉन के गिरफतारी होने के बाद पुलिस को करीब 26 वैसियाओं के गायब होने की बारे में पता लगा था जिन्हें रॉबर्ट टेप ने फार्म में मार कर दफना दिया था बता दें कि कनाड़ा की कोट ने रॉबर्ट की इस हैवानियत के लिए उसे उम्र कैद की सजा सुना कनाड़ा की जेल में बंद कर दिया गया था